नमस्कार, मैं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में कोरोना की अब तक की सबसे बड़ी विस्फोट सामने आई है। पिछले 24 घंटे में जो नए आंकड़े सामने आए हैं उनकी संख्या 1820 है, जो कि बिहार में अब तक की एक दिन में पिछले 24 घंटे में मिले आंकड़ों की सबसे बड़ी संख्या है नए कोरोना संक्रमित मरीजों के मिलने की। अब बिहार में आंकड़ा तैंतीस हजार पाँच सौ ग्यारह पर पहुंच चुका है इस नए रिकॉर्ड तोड़ मामले मिलने के साथ ही। कल 23 जुलाई के रिपोर्टेड मामले जिनकी जांच रिपोर्ट पिछले 24 घंटे में आई है उसकी संख्या सात सौ सैंतीस है, जबकि उससे पहले 22 जुलाई या उससे पहले के जो रिपोर्टेड सैंपल हैं उनकी भी जांच रिपोर्ट जो पिछले 24 घंटे में आई है उनकी संख्या एक हजार तिरासी है। इस तरह दोनों जोड़कर हो जाते हैं 1820। 1800 का आंकड़ा अभी तक बिहार में एक दिन में कोरोना के नए मरीजों के मिलने में बिहार ने पार नहीं किया था, लेकिन आज जो नए रिकॉर्ड आ रहे हैं, जो नए रिकॉर्ड मिले हैं, जो नए रिकॉर्ड बने हैं, वो बिहार के लिए कहीं भी किसी भी रूप में किसी तरह अच्छी खबर नहीं ला रहा है। पिछले कुछ समयों से लॉकडाउन लगाने के बावजूद आंकड़ों में लगातार बढ़ोतरी जारी है। जांच के किट उतने ही हैं, दस हजार के आसपास जांच सैंपल रोज हो रहे हैं, लेकिन आंकड़े मिलने की जो नए मरीजों के मिलने की संख्या है उसमें भारी बढ़ोतरी देखी गई है। 1820 नए मरीज मिलने के साथ ही बिहार में संख्या पहुंच गई है कुल कोरोना पॉजिटिव मामलों की तैंतीस हजार पाँच सौ ग्यारह। जो नए मरीज सामने आए हैं दो तारीखों में जो आंकड़े जारी किए गए हैं 23 जुलाई की वो सात सौ सैंतीस और जो 22 जुलाई या उससे पहले के वो एक हजार तिरासी। एक नजर डाल लेते हैं आंकड़ों पर। 23 जुलाई के रिपोर्ट के अनुसार 28 जिलों से नए कोरोना मरीज मिले हैं, जिसमें अरवल से 20, बांका से 4, बेगूसराय से 13, भागलपुर से छप्पन, भोजपुर से 4, दरभंगा से 3, ईस्ट चंपारण से 55, गया से इक्यावन, गोपालगंज से 1, जहानाबाद से 33, खगड़िया से 17, लखीसराय से 11, मधेपुरा से 10, मधुबनी से 2, मुंगेर से 4, मुजफ्फरपुर से 88, नालंदा से 20, नवादा से 2, पटना से दो सौ पैंसठ, पूर्णिया से 6, रोहतास से 30, समस्तीपुर से 1, सारण से 1, शेखपुरा से 4, शिवहर से 7, सीतामढ़ी से 16, वैशाली से 2, वेस्ट चंपारण से 11। इस तरह कल के रिपोर्टेड मामले जिनकी जांच रिपोर्ट पिछले 24 घंटे में आई है वो है सात सौ सैंतीस और 22 जुलाई या उससे पहले के रिपोर्टेड मामले जिनकी जांच रिपोर्ट भी पिछले 24 घंटे में आई है वो है अरवल से 15, औरंगाबाद से 2, बेगूसराय से पैंसठ, भागलपुर से 25, भोजपुर से 30, बक्सर से 12, दरभंगा से 19, ईस्ट चंपारण से 4, गया से छियानवे, गोपालगंज से 6, जमुई से इकतालीस, जहानाबाद से 6, कैमूर से 1, कटिहार से 26, खगड़िया से 14, किशनगंज से 11, लखीसराय से 19, मधेपुरा से 8, मुंगेर से 3, मुजफ्फरपुर से 11, नालंदा से 1, नवादा से 5, पटना से दो सौ छियानवे, पूर्णिया से 25, रोहतास से इकहत्तर, सहरसा से एक, समस्तीपुर से 20, सारण से 120, शेखपुरा से पाँच, शिवहर से चार, सीतामढ़ी से एक, सिवान से चौवालीस, सुपौल से एक, वैशाली से छप्पन, वेस्ट चंपारण से 19। इस तरह 23 जुलाई या उससे पहले, 23 जुलाई नहीं माफ करिएगा, 22 जुलाई या उससे पहले के जो रिपोर्टेड मामले थे वो 35 जिलों से है, जिनकी संख्या एक हजार तिरासी है। जो आज नए रिकॉर्ड तोड़ मामले मिले हैं उनमें जोड़कर अगर देखें तो पटना, राजधानी पटना की स्थिति इतनी गंभीर है कि यहाँ पिछले 24 घंटे में 561 नए मामले सामने आए हैं। वहीं अररिया जिला के लिए अच्छी खबर यह है कि वहां पिछले 24 घंटे से 22 जुलाई या 23 जुलाई किसी भी दिन कोई आंकड़े, कोई नए मरीज सामने नहीं आए हैं। ये वहां के लिए अच्छी खबर है, लेकिन अन्य राजधानी सहित बिहार के लिए अच्छी खबर कतई नहीं है कि आंकड़ों की रफ्तार तो बढ़ती जा रही है और ऐसा भी नहीं है कि जांच की जो रफ्तार है वो बढ़ी है, वो लगभग वही है दस हजार और उसके आसपास की, लेकिन नए मरीजों के मिलने की रफ्तार में भारी बढ़ोतरी लगातार जारी है। नए मरीज आज 1820 मिले हैं, कल वही 1600 के आसपास की संख्या थी, उसके पहले 1500 के आसपास की संख्या थी। तो बिहार में लॉकडाउन लगाने के बावजूद भी स्थिति नियंत्रण में नहीं आ रही है। लगातार पूरे बिहार की स्थिति खराब होती जा रही है, गंभीर होती जा रही है कोरोना के मद्देनजर। आपसे अनुरोध है कि कृपया, अब बहुत जरूरी है, मामला काफी सीरियस होते जा रहा है, घरों में ही रहें, बाहर ना निकले। अगर बाहर निकलते हैं तो मास्क का जरूर इस्तेमाल करें और कोशिश तो करें कि बाहर ना ही निकलें, क्योंकि स्थिति बहुत अब गंभीर हो गई है। अब मामला हाथ से निकलता जा रहा है, ऐसी स्थिति है। खासकर राजधानी की स्थिति कतई सही नजर नहीं आ रही है। खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Bihari news.